हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं sidbi का जो assistant grade A का जो पेपर हुआ था उसके बारे में डिस्कस करूंगा कि उसकी expected cut off कितनी होगी और सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है कि रिजल्ट, क्योंकि बहुत सारे एस्पिरेंट रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, हज़ारों एस्पिरेंट, तो रिजल्ट की एक इन्फॉर्मेशन मिल रही है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरा इनिशिएटिव अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। देखिएगा, सबसे पहले मैं बात करूंगा आपकी रिजल्ट के बारे में। पेपर जो हुआ था आपका 28 जनवरी को हुआ था और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट थी वो थी सौ। सौ पोस्ट पर आपका जो पेपर 28 जनवरी को पेपर हुआ था और अभी तक इसका रिजल्ट आया नहीं है। और वहीं हम बात करें जो I B P S S O का जो रिजल्ट था वो 29 तारीख के आसपास कर हुआ था और उसका रिजल्ट ऑलरेडी आ चुका है मेंस का। तो इसका जो रिजल्ट है वो किसी भी समय आ सकता है। रिजल्ट के रिगार्डिंग एक बहुत बड़ी अपडेट मैं आपको बता रहा हूँ कि इसका रिजल्ट किसी भी समय आ सकता है। और जहाँ तक बात है इंटरव्यू की, इंटरव्यू आपके लास्ट वीक फरवरी में स्टार्ट हो जाएंगे, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था। और जो इसका फाइनल रिजल्ट है आपका 1 अप्रैल से पहले पहले आपको दे दिया जाएगा। तो ये बात हो गई रिजल्ट और इंटरव्यू के रिगार्डिंग। अब बात cut off की कर लेते हैं कि कितनी cut off जा रही है, क्योंकि मैंने आपको एक बात और बता देता हूँ कि पेपर का एनालिसिस भी पहले किया था, तो बस ये कहूँगा कि पिछली बार की तुलना में इस बार जो पेपर थोड़ा सा हाई लेवल का आया था और जिसकी वजह से cut off थोड़ी सी इस बार गिरेगी और एज कंपेयर टू बढ़ने की। और भले कंपटीशन बहुत ज़्यादा मैं मानता हूँ, लेकिन पेपर का स्टैंडर्ड भी पिछली बार की अगर तुलना में इस बार थोड़ा सा ऊपर लेवल का था। तो cut off जितनी जाएगी वो मैंने आपको बता रहा हूँ, आपके सामने आ चुका है कि जनरल कैटेगरी की जो cut off है 132 से लेके 138 के बीच जाएगी। ओबीसी की जो cut off है 122 से लेके 27 के बीच जाएगी। एससी की जो cut off है 118 से लेके 120 के बीच जाएगी। और एसटी की जो cut off है 108 से लेके 112 के बीच में जाने वाली है। तो गाइज ये मेरी तरफ से आपके लिए cut off का एनालिसिस हो गया है। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। नमस्कार गाइज।